कोविड 19 का मीडिया बुलेटिन आ चुका है। आज जम्मू संभाग से पांच मौतें हुई हैं और कश्मीर से भी पांच मौतें हुई हैं। एक लोग रिकवर होकर घर चले गए हैं। नए 632 पॉजिटिव केस जो हैं आज पूरे Jammu Kashmir से रिपोर्ट हुए हैं। इनमें तीन जम्मू डिवीजन से और दो Kashmir डिवीजन से। यानी कुछ तो हो रहा है, कुछ ऐसा हो रहा है कि आज कम से कम पॉजिटिव केसेस की तादाद कम हुई है, मौतों का नंबर भी कम हुआ है। पांच जम्मू डिवीजन से हुई हैं, पांच कश्मीर डिवीजन से हुई हैं। लेकिन आज डेली एक्सेलशियर की फ्रंट पेज पर एक खबर आई, जिस खबर में डेली एक्सेलशियर ने लिखा हुआ था कि अभी भी स्थिति गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की नहीं बदली, हालात ज्यों के त्यों हैं, लोग परेशान हैं और उस परेशानी से बाहर कैसे निकला जाए लोगों को समझ नहीं आ रहा। मजबूर होकर लोगों को अपने परिजनों को जम्मू से बाहर पंजाब के अलग अलग अस्पतालों में एडमिट करना पड़ रहा है। मजबूर होकर लोगों को गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की बजाय दिल्ली और बाकी जगहों पर जाना पड़ रहा है। शायद मैसेजिंग में कहीं कमी है, शायद हम लोगों, शायद मेडिकल कॉलेज के अंदर लोगों का विश्वास कम हुआ है, शायद ऐसा हुआ है। ऑक्सीजन प्लांट हो या गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के आइसोलेशन वार्ड में जिस तरीके से यके बाद दीगरे मौतें होते रही, होती रही, कुछ तो है जिसने लोगों की हिम्मत और लोगों का हौसला तोड़ा है। और अगर ये मौतों का नंबर कम हुआ है तो इसका मतलब कुछ तो है जो हो रहा है जिसके कारण ये मौतों का नंबर कम हुआ है। या तो, और सबसे हैरान करने वाली बात ये कि डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज नारायणा जा रही हैं, जो डॉक्टर बीमार हो रहा है वो बड़े डॉक्टर जो बीमार हो रहे हैं वो या तो जम्मू से बाहर जा रहे हैं या नारायणा, और जो मेरी इतलात है उसके मुताबिक बाय एंड लार्ज लोग जो हैं जम्मू के बाहर अपना इलाज करा रहे हैं। एक्सेलशियर अगर फ्रंट पेज पर यह खबर लिख रहा है तो ये चिंता, इससे चिंता होनी चाहिए, इससे फिक्र जो है वो पैदा होनी चाहिए गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के अंदर और उन तमाम नेताओं के अंदर जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज और डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल और मेडिकल कॉलेजों के रिबन काटने में बिजी रहे हैं। आपने बहुत रिबन काटे हैं, लेकिन अब उन रिबन काटने वाले अस्पतालों में आप जाके राजी नहीं, क्योंकि आप जानते हैं हमने सिर्फ रिबन काटे और रिबन काटने के बाद हमने कभी मालूम करने की कोशिश नहीं की वहां क्या हो रहा है। अगर आपने कभी भी अपना, अपना काम सीरियसली लिया होता, लेजिस्लेटर ने कभी भी अपना काम सीरियसली लिया होता, तो शायद आज Jammu Kashmir के मेडिकल कॉलेज पूरे देश के लिए नमूना होते। कोविड 19 के बुलेटिन में आज एक्टिव पॉजिटिव केसेस की तादाद चौदह हजार छह सौ छियानवे, जो लोग रिकवर और डिस्चार्ज हो चुके हैं उनकी तादाद है तिरसठ हजार सात सौ नब्बे।
और बारह सौ बावन लोग, 1252 लोगों की मौत हो चुकी है। जम्मू डिवीजन से 203 लोगों की अभी तक मौत हो चुकी है और श्रीनगर से 303। जम्मू, माफ कीजिएगा, डिवीजन नहीं, डिस्ट्रिक्ट से दो सौ तीन लोगों की मौत हुई है, श्रीनगर से 303। बडगाम में 88, बारामूला में 125, पुलवामा में 70, कुपवाड़ा में, अ, 68, अनंतनाग में 67, बांडीपुरा में, माफ कीजिएगा, कुपवाड़ा में 68, अनंतनाग में 67, बांडीपुरा में 40, गांदरबल में 29, कुलगाम में 43, शोपियां में 32। 865 लोगों की मौत कश्मीर से हुई है, मगर चालीस हजार चार सौ तैंतीस लोग रिकवर होकर घर गए हैं। 40,433 कहानियां हैं ये। 40,433 वो कहानियां कि लोग रिकवर होकर घर चले गए, मगर 40,433 में किसी को इंटरेस्ट नहीं, सबको इंटरेस्ट है 865 उन लोगों में जो लोग हमसे जुदा हुए। जम्मू डिवीजन का थोड़ा हाल आपके सामने, 203 लोग अभी तक जम्मू से हमसे जुदा हो चुके हैं। रजौरी में 37, उधमपुर में 21, डोडा में 34, कठुआ में 26, पुंछ में 17, सांबा में 22, रामबन में 11, किश्तवाड़ में 10 और रियासी से अभी तक 6 लोगों की मौत हुई है। टोटल तीन सौ सत्तासी लोगों की मौत कोविड नाइनटीन के कारण जम्मू संभाग से अभी तक हो चुकी है, यानी 387 लोगों की मौत जम्मू संभाग से मार्च 24 से लेकर आज के दिन तक हुई है। हमें तीन सौ सत्तासी लोग जो हमसे जुदा हुए हैं, ये हमें इसके कारण हमारे दिलों में डर है, खौफ है, लेकिन हम नहीं ध्यान दे रहे कि तेईस हजार तीन सौ सत्तावन लोग, 23,357 लोग, बहुत बड़ी तादाद, यानी लगभग अगर 300 के हिसाब से देखा जाए तो 8 गुना ज्यादा लोग ठीक होकर घर चले गए, लेकिन तेईस हजार तीन सौ सत्तावन, 23,357 कहानियों में हमें कोई इंटरेस्ट नहीं। हम ये सुनना ही नहीं चाहते, हम ये बिल्कुल नहीं सुनना चाहते। हमें कोविड नहीं होगा, ये हमें अपने अंदर अजीबोगरीब विश्वास, ऐसा नहीं है। आप बेएहतियाती करेंगे तो कोविड आपसे दोस्ती करने आ जाएगा, और जब ये दोस्ती करने आ जाएगा, ये जाते जाते बहुत सारे निशान छोड़ जाएगा और कई लोगों के अंदर इतना खौफ छोड़ के चला जाएगा कि सालों महीनों तक आपको जुकाम और खांसी से भी डर लगेगा। इसीलिए बेएहतियाती मत कीजिए। तेईस सौ तीन सौ सतुंजा कहानियां ये बताती हैं कि अगर आपको बुखार है तो आपको छुपाना नहीं है, अगर आपको खांसी है तो आपको छुपाना नहीं है, अगर आपको कंजेशन है तो आपको छुपाना नहीं है, अगर आपको चक्कर आ रहे हैं तो आपको छुपाना नहीं है, और अगर आपको लगता है कि आप किसी कोविड पॉजिटिव से मिलकर आए हो और आप पॉजिटिव हो सकते हो तो आपको छुपाना नहीं है। आपने छुपाया, आप अपने लिए भी खतरा बनेंगे। आप तो ठीक हो जाएंगे, लेकिन आप अपने किसी परिवार के आदमी को अपने साथ लेकर जाएंगे। माफ कीजिएगा, अपने साथ नहीं, बल्कि आप अपने किसी परिवार के आदमी को इस दुनिया से टाटा बाय बाय कर देंगे। ये आपको नहीं करना है। और जैसा मैंने, जैसा मैं कहता रहता हूं कि 936 लोग आज के दिन जम्मू से रिकवर हुए, साढ़े चार सौ के करीब करीब लोग आज के दिन Jammu से, Kashmir से रिकवर हुए, 936 लोग रिकवर हुए, छह लोगों की आज के दिन जम्मू डिवीजन से जो बुलेटिन में है, पांच लोगों की जम्मू डिवीजन से, पांच लोगों की Kashmir डिवीजन से मौत हुई। साढ़े चार सौ लोग रिकवर होकर घर गए, लेकिन साढ़े चार सौ लोगों में हमें कोई इंटरेस्ट नहीं। साढ़े चार सौ लोग ठीक होकर घर गए, इनमें बुजुर्ग भी होंगे, ये सब जवान नहीं है, इनमें बड़ी तादाद बुजुर्गों की होगी जो ठीक ठाक होकर घर जा रहे हैं। 936 लोग जो रिकवर हुए हैं, इनमें बुजुर्गों की बहुत बड़ी तादाद होगी, डायबिटिक्स की तादाद होगी, हार्ट पेशेंट पेशेंट होंगे, किडनी के पेशेंट होंगे, लंग्स की जिनको इंफेक्शन होते हैं, वो लोग घर वापस गए हैं आज। हमें इनमें कोई इंटरेस्ट नहीं, हमें इंटरेस्ट है सिर्फ उन पांच लोगों में जो पांच लोग हमसे जुदा हुए हैं। स्पेन और इटली ने जिस बीमारी के सामने घुटने टेक दिए, उस बीमारी को लेकर हमें उम्मीद और तवक्का यह है कि वो चमत्कार Jammu Kashmir में हो जो इटली, स्पेन और यूएसए में नहीं हुआ। ये जरा ज्यादती है, मुमकिन नहीं है, लेकिन कुछ तो है जो हो रहा है। साढ़े चार सौ लोग आज Kashmir से रिकवर हुए हैं, 936 लोग जम्मू से रिकवर हुए हैं और अब जम्मू में 8,215 लोग पॉजिटिव हैं जम्मू डिवीजन में, जिसमें चौंतीस सौ दस जम्मू डिस्ट्रिक्ट से हैं। Kashmir डिवीजन में सिर्फ 6,481 लोग इस समय एक्टिव पॉजिटिव हैं, तो यानी लगभग दो गुना ज्यादा लोग जम्मू संभाग में पॉजिटिव हैं। उसकी वजह यह भी है कि आपने देखा होगा कि रैट का टेस्ट जब से शुरू हुआ है तब से एकदम नंबर में उछाल आया है। तो इसलिए यह चीज आपको अपने जहनों में रखनी है कि रैट का अगर कोई भी सिम्टम आपको है, मेहरबानी करके घर मत रुकिए। तीन चार सेंटर्स गवर्नमेंट ने नए जो हैं वो अलग अलग सेंटर्स गांधीनगर में भी है, तालाब तिल्लो में भी है और एक दो सिटी के, जम्मू सिटी के अंदर सेंटर्स हैं जहां पर आप रैट का टेस्ट करा सकते हैं। रैट में अगर आप पॉजिटिव आते हैं तो आप पॉजिटिव हैं, लेकिन अगर आप रैट में नेगेटिव आते हैं और आपको बुखार है, चेस्ट में कंजेशन है, तो अपना आरटीपीसीआर टेस्ट जरूर कराएं। आरटीपीसीआर टेस्ट आपका वायरल लोड अगर कम होगा उस वायरल लोड को भी आइडेंटिफाई करता है और अगर आप आरटीपीसीआर में पॉजिटिव आते हैं, आप होम आइसोलेशन में रहते हैं, अपनी ऑक्सीजन सेचुरेशन पे नजर रखें। अगर आपकी ऑक्सीजन सेचुरेशन किसी भी वक्त 95 से नीचे और या 92 से नीचे चली जाती है तो फौरन 108 डायल करें, एम्बुलेंस मंगाएं और हॉस्पिटल चले जाएं। हॉस्पिटल जब आप पहुंचेंगे तो वहां पर आपको सिर्फ वो दवाइयां नहीं जो घर पर, जो दवाइयां आपको घर पर दी जा रही हैं वो एसिम्टोमेटिक पेशेंट्स के लिए और माइल्डली सिम्टोमेटिक।
जिनको हल्के फुल्के सिम्टम्स हैं उनके लिए ये दवाइयां हैं। ये कतन उन लोगों के लिए दवाइयां नहीं हैं जिन्हें बुखार छः छः सात दिन से आ रहा है, जिन्हें ज़बरदस्त खांसी है, ये कतन उनके लिए दवाइयां नहीं हैं। चोरी छुपे जाकर अपना सीटी स्कैन कराना, चोरी छुपे जाकर अपना एक्सरे कराना और अस्पताल से डरना, ये कोई अक्लमंदी नहीं है। टाइमली अगर आप अस्पताल पहुंचेंगे तो जान बच सकती है। वहम में ना पड़ें कि जी अस्पताल जाऊंगा तो वायरल लोड कम होगा, ज़्यादा होगा, दवाई मिलेगी नहीं मिलेगी, ये तमाम चीज़ें अस्पताल वालों का काम है देखना। वायरल लोड को लेकर आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। मेहरबानी करके गूगल बाबा के साथ दोस्ती उतनी ही रखें जितनी दोस्ती आपकी सेहत के लिए ठीक हो। ज़रूरत से ज़्यादा दोस्ती करना भी आपके लिए ठीक नहीं। आप जब गूगल बाबा में जाकर कोविड नाइनटीन को पढ़ते हैं तो आप ये नहीं पढ़ते, ये नहीं समझते कि अट्ठानवे प्रतिशत लोग जो कोविड नाइनटीन से इंफेक्ट होते हैं वो ठीक होकर घर वापस जा रहे हैं, सिर्फ दो प्रतिशत लोग हैं जो हमसे जुदा हो रहे हैं। आपको दो प्रतिशत में ज्यादा इंटरेस्ट है, अट्ठानवे प्रतिशत जो ठीक हो रहे हैं उनमें इंटरेस्ट नहीं है। मेहरबानी करके health and medical education department की मदद करें। अगर आपको बुखार है, अगर आपको चेस्ट का कंजेशन है, खांसी जबरदस्त हो रही है, फौरन अप, अपना रैट टेस्ट कराएं। और जिन लोगों ने रैट टेस्ट कराया है अपने सिम्टम्स पर नजर रखें, ऑक्सीजन सेचुरेशन पर नजर रखें। दस, जिस दिन आपने टेस्ट कराया उस दिन के बाद दस दिन तक जो सिम्टोमा माइल्डली सिम्टोमेटिक हैं, जिनकी ऑक्सीजन सेचुरेशन डिप नहीं करती, आपको जिस दिन आप टेस्ट कराते हैं उसके बाद दस दिन तक आप इंफेक्शन फैला सकते हैं, दस से चौदह दिन तक आप इंफेक्शन फैला सकते हैं, लेकिन उसके बाद आप इंफेक्शन नहीं फैलाएंगे, आप किसी को बीमार नहीं करेंगे। ठीक है, तो इन तमाम चीज़ों का ख्याल रखिए। और मुझे उम्मीद और तवक्का ये है कि कोविड नाइनटीन की इस लड़ाई में जीतना इंसान नहीं है, जीतना इंसान नहीं है, जीतना हम ही ने है। मगर मामला सिर्फ ये है, हम एहतियात कितनी कर सकते हैं, हम प्रोटोकॉल्स को कितना फॉलो फॉलो कर सकते हैं, बात बस इतनी ही है। दीजिए इजाजत, आदाब।